हलो दोस्तों विल्कम बैक टु मैं चैनल आशा करती हूँ के आप सब अच्छे हैं मैं अनुपमाद टेल्सों पनुपमाँ से आज आपके लिए लाए हूँ एक निया वीडियो तो दोस्तों आज है 14 में मदर्स डे वे से तो हर दिन ही मा का दिन होता है मा के अलावा भी कोई दिन होता है क्या लेकिन क्योंकि आज स्पेशली मदर्स डे है इसलिए मैंने प्लैन किये है कुछ सप्राइज़ अपने मा के लिए और वो सप्राइज़ क्या है अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो को पुड़ा जरूर देखिए तो दोस्ता अस दिन की शुर्वात हुई है मेरे ट्यूशन पराने से हाँ दोस्तों मैं बच्चे लोग को पराती हूँ इससे मेरा थोड़ा साइडीन कम भी हो जाता है और ये काम मुझे बहुत अच्छा भी लगता ह और जब भी मैं पराने बेटती हूँ ये जो मेरा छोटा सा बच्चा है न ये हमेशा आके बेट जाता है बिकोज इसे भी छोटे बच्चे उतने अच्छे लगते हैं जितने की मुझे तो ट्यूशन कम्प्लीट करने के बाद में सिधा चेली गई मा के पास और सोचा थोड़ा कोई बहाना बना के उन्हें पहले में बाहर ले जाओ उसके बाद उन्हें एक एक करके उनके सारे सप्राइजिस दूंगी आर यहां में पुप्डिगी लिक्रेव नहीं पता भी नहीं ता कि आज मदस रहे लेकिन बंगाली में कहावत है ना ओती चाल्वाट ना यहां आर आज मेरे साथ वही हुआ है साधा चाला की करने गई तो पकड़ी गई महा ने किया यूटूब पे सर्च और उन्हें पता चल गया कि आज मदस्डे है तो यह लरकी कुस तो करने वाली है लेकिन हम भी बड़े धीटे मदस्डे का पता चल गया तो क्या हुआ अब भी दिये जा सकते हैं इसलिए मैंने जैसे तैसे कर लिया ममी को राजी लंच पर जाने के लिए और जोड़ों शोड़ों से लग गए काम पर तैसे तैसे ब Expectation तो दोस्तो आफ्टर कम्प्लीट मैं आल कामकाज में आके थोड़ा बेद गई सोचा की थोड़ा रेस कर लूँ ठिक तभी मुझे याद आए कि चलो देख लेती हूँ कि घड़ी में कितने बज़े हैं और गेस करो दोस्तो मैंने क्या देखा मैंने आपको भी जानना है कि मैं अपने डॉक्स को क्या खिलाती हूँ तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा क्यूंकि इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो जल्दी लाने वाली हूँ डॉक्स को खाना खिलाने के बाद हम दोनों ने भी जल्दी से कप्रे बदल लिये और यहां मैं कर रही हूँ ममी को तयार ममी को तयार करने के बाद मैं खुद भी रेडियो हो गई और यह था हम दोनों का आज का लुक और यही से शुरू हो गया है हमारा सफर आज के पहले सप्राइज के ओर तो मेरा पहला सप्राइज था मा को लंज पे लाना जो पूरे साल मुझे अच्छा-चा खाना वना के खिलाती है आज मैने सुचा कि उनको उनके मनपसंद का खाना खिलाया जाए और इसलिए मैं मा को लाई थी रानाखट के सैफ्रोन रेस्टरॉन में जाहा का खाना मा को बहुत ही अच्छा लगता है अच्छा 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 अच्छ दस मिनिट के लंबे डिसकर्शन के बाद हमने ठीक कड़ी लिया कि आज हमें लंच में क्या खाना है और मैंने ओर्डर किया कोरियंडर राइस विद चिकन टंगरी मसाला और एक बार्टेंडर स्पेशल मॉक्तिल और मम्मी ने ओर्डर किया साफरं का स्पेशल मतन बिर्यानी इसके अलावा स्टार में हमने लिया है फिस्चिली जो कि मम्मी के साथ साथ मुझे भी बहुत पसंद आ गया कि थे दागा तुमी बॉलो पुद्र मैं क्या मुन लगजे कि आप खेर वाल के मुल लगजे गौड़ों अमिते रखों तुम च्राइक कोड़ी आम रहा है जालक आप जिया श्क्री जिया तो इखाए जो कोटभाव लगजे अधिगे है यह ज़िए है आप अधिए अधिए बहुत अच्छी तरह से पेट पूजा कर लेने के बाद हम हैपी ली वहाँ से निकल गए क्यूंकि अभी भी बाकी थे मेरे दो और सब्प्राइज़े अभी मैं उन्हें ले जा रही हूँ उनके दूसरे सब्प्राइज के और आइठिंक उन्हें यह दूसरा अभी मैं जहां जा रही हूँ वो उनके फेवरेट जगाओं में से एक है तो अभी हम आ गया है श्री बूटिक के सामने जो की है मम्मी का एक बहुत ही पसंदीता क्लोधिंग शॉप मेरी मां जादा तर सारी पहनती है वो सलवा सूट उतना जादा नहीं पहनती है लेकिन व कि आज में उन्हें यहां पे लाई हूँ ताकि उनके पसंदीता शॉप से आज उन्हें में कुछ खड़ीत दे सकूँ बखाव लग जेता भात अच्ये नहीं में अज्यागा है ध्यात को आजए खड़ीत शादा जांकलर को फूपूल तो धेर सारे कप्रों को अच्छे से टाटोलने के बाद हमें मिल गया है हमारा फाइनल प्रोड़क्ट जो की है ये कुट्ता ये कुट्ता मुझे और मेरी मा दोनों को बहुत पसंद आया है और इसी के साथ भया ने भी बहुती खूपसुरत सा एक प्लाजो पैंट हमें सजेस के साथ बहुती अच्छा लग़ा था यहाँ है वाइ जो पेटा भालो लागछा वालो लाजे दू टोई आर्थ ही गळालो अने कॉंधो लगवे ऐक्ता हल्का एक्ता डार्क भालो लगचे आग मालो तुमां को भालो लागचे तुमार अामार को सुंदरे जे साह आर मोचा वाल को रहा है जो आपको अप्सार को आउंद में आचान ला वहा थे डल जो हुट हुट है जाए तब में अचान न सब्सक्रावकाः है प्रापोट क्यों पार्ड़ है इसके बाद मुझे फिर से 10-15 मिनिट लगे और एक कुर्टासित पसंद करने में और फाइनली हमने ये दो कुर्टासित पसंद किये जिसमें से एक था मेरी मा के लिए दूसरा था मेरा सासु मा के लिए तो दोस्तो शॉपिंग कंप्लीट हो जाने के बाद भी हमारा मन नहीं भर रहा था इसलिए भया ने हमें कुछ साडिया भी दिखाई जिनकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है तो अगर आप भी अपने मा को कुछ गिफ्ट करने का सोच रहे हो तो आप यहाँ पे जरूर आ सक सब्सक्राइब होने के बाद अभी मैं मा को लेके जा रही हूँ उनके थर्ट सब्सक्राइब के ओर जो क्या है आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा अभी मैं मा को लाई हूँ अजंता फुट केर में तो मा कुछ दिनों से कह रही थी कि उनका जो पहले वाला सैंडल है वो बहुत ही पुराना हो गया है और उसे पहन के चलने में अभी मा को पेरों में दर्ध होता है तो मैंने सोचा क्यों नहीं आज उनको एक नया सैंडल ही कर दोके शेला है का कालोटा जीते कालोटा थी किसा कालोटा थी अचे कालोटा को यृशा इनो खालोट्यिक शेनल अच्छे बहते हो अ जबत प्छे तर्माघ जुटा के तदिचीत लिगर शे अज़िए बैढ़ोँ है और यही पे खक थान्यवा मेरे तीनों सप्प्राइजेस आई थिंग मा को यह तीनों सप्प्राइजेस बहुत अच्छे लगे होंगे उसके बाद हम सीधा चल दिया अपने घर के ओर और घर आके शाम को किया एक छोटा सा सेलिब्रेशन जहां पर माने केक कट करके किया आज के दिन का एंड तो दोस्तो हर एक दिन हमें कुछ न कुछ सिखा के जाता है और आज के दिन से मैंने एक बहुत ही जरूरी बात सिखी कि हमारे माबाप हमसे बहुत जादा कुछ ने चाते अगर हम उनके इन छोटे-छोटे जरूरत का ख्याल रख पाए उनका साथ दे उन्हें प्यार कड़े उनके लिए यही बहुत होता है